अबरियों कैसे हैं आप सब I hope कि सब अच्छे ही होंगे और ठंड को एंजोई कर रहे होंगे गाइस ठंड से मुझे याद आया कि इसकी जो हमारी फेस बहुत डल हो रहा है ब्लैक ब्लैक हो रहा है तो इसके लिए मैं अच्छा आपके लाप सभी के लिए लेकर आई हूँ यहां पर जो है मैंने बाउल में लिया है कॉफी एक चमच मैंने चोटी सी चमच है जो हम बच्चों को लच्श बोक्स में रखते हैं उससे मैंने लिया है एक चमच भर की लिया है कि भी लिया है क्योंकि वह आदा-ादा आया और मैंकन सब्सक्राइड को है मिल्ख करने के बाद यौuję इस रेमेडी को मैं फेस पे एपलाई करूंगी यह है एक क्लीजिंग यह हमारी पहले इस से हमको ना अपनी हमारी जो फेस है उसको क्लीजिंग करना है इसको मैं लगा रही हूँ और जितनी भी हमारी डैड स्कीन है ड्राइनेस है वो सब कुछ खतम हो जाएगा इससे यह दोनों ही प्रोड़क्ट बहुत ही अच्छे होते हैं स्कीन के लिए जो हमारे दूध है जो हमारा मिल्क है वो हमारी स्कीन को ड्राइ नहीं करता और डेली डेली गाइस यह सब हम कर नहीं सकते हैं इसलिए रोज रोज आपको बोलूंगी भी नहीं कि आप लोग करिए बाकी हपते में एक बार आपको यह करना चाहिए हमारे फेस के लिए हमको अपनी लिए भी टाइम निकालना ही चाहिए तो यह यहाँ पर मैं जो है च्छे से इसको लगा ले रही हूँ उसके बाद मैं आगे क्या करूँगी आपको बताती हूँ कर दो है पर ओको यह यह रही हूँ अश्चाशा है यह पर मेरे फ्रेंड का गया तपन तो मैं उससे बात कर रही थी वह बोलती जा रही थी मैं के बल हुं । यह द्राय हो गया है और इसको मैंने हलका सा बाउम वाटर में अब डिप करके और ज्यु नैपकेन है करें मैं अच्छा से क्लीनिक कर लिया है अकलेजिंग करने के बाद आप देखिए क्या फेस पर डिफ्रेंस आने वाला है करने करें देखिए कि अने की अचार है की पष्ट अपर इसे कैल लिया है और बदोटर ना प्तिक हो को कि और युआ ऑड तो आचिसल और बादह को थे जाओज अपने कें लिए सही फिस पर कि व हम्हते है की बारे लिए अधाय के लाद़ है तो इसको मैं लिया था और पता नहीं मैंने गरंता है था किया है टो मैंने क्या किया है । फेस बिल ही के लेक बहुत ही इंपोठेट है कि चरडिया और प्ल से की अधिर का रहला नियुक्त हवत है और जिक जो ब्लैक हैड, मुख है है जो भी है ना इसका क्या होता है कि इस्टीम लेने से विंटर में बहुत ही अच्छा होता है इफेक्ट करता है जो हमारी स्कीन पर यह स्टीम लेने से तो हमारी स्टीम जैसे हम लेंगे तो हमारी जो इस्टीम है बहुत अच्छे से सॉप्ट हो जाएगी गाइस इसके बाद जो भी हमारे र बहुत ही बहुत ही मस्त वाला पैक बताने वाली हूं फिर इसको आप जरूर देखिए और अगर आप जो मस्त जोल्द में बता रही हूं ना पैक उसको बस लगा लोगे ना तो आपको क्लेजिंग और कोई भी चीज की जरूत नहीं है यहां पर तो मैंने यहां पर मेरी स्टी मेरी ताप सकते मेरी इनने बल्ला पैक स्कीकिया है और यहां टाइण आप मेरी प्रमाइर देलीा ना जो बावित कमोझा है इसमस में ना रहे हैं कॉवित हमारा रहे हूं कहला वाली मेरी काफिन में सब्टार ना वाल खिक हैँ वाल अबियाSON करो कि चीट ऐंसे में सी ह worship, अ बढ़ा सिक्विट लेइब मिस्की कर लेंगे उस के बाद हम इसको प्रेस पर लगाई poured जाते ही भीक लगाते हैं लगाने के बाद इससे हम क्ली ने कीकलें दिखेप है उसको झो मोई पही ही तो गिश्केन से लोगा सकते हैं अगर स्कीन बाशन है तो जो आपकी मेरी स्कीन ड्राइब मेरी अगर मैं तो जो sought प्रतीर है तो कुछ चिप चिप में जो इसी को आड़ स्पितल है एसे कोई भी जो क्रीम होती है, मेरे फेस पे सूट नहीं करती है गाईज तो यह कहने का मतलब यह है गाईज यह जो मैं बता रही हूँ यह आपकी स्कीन के लिए बहुत बहुत मस्त है गाईज तो आपकी जो स्कीन है वो नीट एंड क्लीन रहेगी और खैर उसके बाद जो है आप इसको अच्छे से फेस पर लगा लीजिए और नेचरली आपकी जो स्कीन है बहुत ही गलो रहेगी और आप जो भी आप मेकप करेंगे ये अच्छे से सेट करेगा आपको ये क्लीन करने के बाद आप खुद ही देखना इसी वीडियो में देखना की जब ये मैं क्लीन करूंगी ना तो मेरी जो इसकीन है वह गलो करेगी आपको अलग से इफेक्ट दिख जाएगा कि ये जो मैं बताई हूँ ये बहुत ही जो हमारी इसकीन के लिए है मस्त वाला है मस्त वाला face pack है गाईस तो गाईस यह मैंने किसी को apply करके देखा था गाईस तो फिर मैंने भी इसको use किया 1 बार 2 बार 3 बार किया तो यह मेरी skin के लिए बहुत ही effect किया है गाईस मस्त वाला है गाईस तो बस इसको आप जब remove करेंगे ना गाईस देखाए के बाद आपको इसको क्लीन करना है उसके पहले आप जो गाईस को आप स neu मने इकडम क्लीन रहेगी वह इसकीअ है बहुत ही मस्त देखेगी क्लीन देखेगी नीट एंड क्लीन जो भी हमारे ब्लैक इट्स वगेरा है वह भी बहुत अच्छा है तो आई होप आपको यह जो हमारा वीडियो है पसंद आया होगा अभी मैं आपको दिखाऊंगी इसके बार राय हो यह एकदम से ड्राय हो चुका है काईस बहुत ही आप उसको इस पे हमारे लगा सकते हैं तो इससे आपकी जो स्कीन है वह बहुत ही चमकती हुई डिखेगी अभी आप देखेगा खुद आप देखे आपको समझ में आ जाएगा आप खुद ही देखेंगे तो आपको खुद ही लगेगा का दापको समझ का वह बहुत ही तो आपको समझ में आपको समझ कापको समझ का आपका खश००००००००ै आप देख सकते हैं यहां पर मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया है और मेरे फेस पर गलू है आप देख सकते हैं कितना अच्छाया है उसके बाद आप जो भी क्रीम लगाते हो लोशन लगाते हो उसको लगा लें आपको यह वीडियो समझ में आई होगी गाई मुझे अतना अभी एक्सपिरियंस नहीं है बोलने का बताने का तो दीरे दीरे मैं सीखूंगी मतलब आ रहा है जो भी है आप लोग समझ सकते हैं तो गाई मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लोग में अब तक लिए बाए वीडियो को लाइ कना शेर